Hello my dear lovely student आज मैं क्लास वन के बच्चों को हिंदी पढ़ाऊँगी, हिंदी ग्रा, ग्रामर, ठीक है? ये रहा हमारा क्लास वन का हिंदी ग्रामर, जिसपे मैंने इसके पहले वाले वीडियो में मैंने भाषा किसे कहते हैं, मौखिक लिखित भाषा किसे कहते हैं, भाषा का प्रयोग जो होता है, बोलना, लिखना, सुनना, पढ़ना, ये सब मैंने इसके पहले के वीडियो में समझा दिया है। तो मैं आज इस चैप्टर की क्वेश्चंस आंसर करूँगी। ओके बच्चों? Okay. So let's start our Hindi class. मेरे साथ बोलो, क्या है ये? क्या आप शेर की दरा दहाड़ या कुएँ की काव काव से उनके मन की बात को जान सकते हैं? बोलो बच्चों, आप शेर की, शेर जो आवाज़ निकालता है, शेर की आवाज़ कैसे होती है? दहाड़। और कोए की आवाज़ काऊं काऊं। जब कोए काऊं काऊं बोलते हैं और शेर दहाड़ते हैं तो उनकी आवाज़ को आप समझ सकते हो क्या बोल रहा है? नहीं, हम सुन सकते हैं, समझ नहीं सकते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा? नहीं। क्या होगा? नहीं। ठीक है, आप आप लोग अपने कॉपी में लिखिएगा नहीं। उसके बाद क्या है बच्चों, आप अपने दोस्तों, दोस्त को बुलाने के लिए भाषा के किस रूप का प्रयोग करते हैं? अगर आप अपने दोस्त को बुला रहे हो, मान लो आप अपने दोस्त राजदीप को बुला रहे हो, राजदीप इधर आ, तो आप कैसे लिख कर बोल रहे हो को मुँह से बोल कर बोल रहे हो? कैसे बोल रहे हो? बोल कर बोल रहे हो, अर्थात ये क्या हुआ? बोलने वाली भाषा हुआ, मतलब मौखिक भाषा। तो इसमें हम क्या लिखेंगे? मौखिक भाषा, ये ये वाला लिखेंगे, मौखिक, मौखिक भाषा। यहाँ पर क्या लिखेंगे हम? मौखिक भाषा, मौखिक भाषा। ठीक है, उसके बाद देखो यहाँ पर क्या समझ में आया? इसका आंसर नहीं है, इसका आंसर मौखिक भाषा है। उसके बाद देखो क्या है, चित्र को देखकर बताएँ कि बच्चे भाषा का प्रयोग किस प्रकार कर रहे हैं। देखो ये, ये जो एक लड़की है, अच्छे से देखो, ये माइक में कुछ बोल रही है, तो बोलना मतलब क्या हुआ? बोलकर बोल रही है। ठीक है, ये क्या कर रही है बच्चों? ये बोर्ड में कुछ लिख रही है, तो क्या होगा इसका आंसर? लिख कर। क्या कर रही है ये? लिख कर, लिख कर। ठीक है, ये देखो ये क्या कर रही है, ये बच्चे और दादी अम्मा एक दूसरे से क्या कर रहे हैं? बात कर रहे हैं। तो क्या हुआ? बोल कर। यहाँ पर क्या लिखेंगे हम? बोल कर। और ये क्या कर रही है? ये इस, इसको इससे कुछ को बोल रही है, तो क्या कर रही है? ये इसको बोल रही है, बोल कर ये क्या कर रही है? सुन रही है। तो क्या होगा बच्चों इसका आंसर? सुनकर। क्या होगा?
सुनकर। ओके, यहाँ लिखिएगा सुनकर। तो पहला हुआ बोलकर, उसके बाद ये टीचर लिख रही है बोर्ड में तो लिखकर, ये ये दादी अम्मा इससे बात कर रही है, ये क्या हुआ बोलकर, और ये जो है ये इससे बात कर रही है और ये सुन रही है, तो क्या हुआ ये लिखकर। ओके बच्चों, ओके। Now next क्या है चित्र में, नेक्स्ट क्या है, चित्र में भाषा के किस रूप का प्रयोग किया गया है उस पर गोला बनाए। ठीक है, जैसे यहाँ पर ये क्या है, ये जो ये जो आदमी है, बड़ा सा मोटा सा आदमी जो है, ये माइक लेकर कुछ बोल रहा था, अर्थात मौखिक, लिखित और मौखिक दो है। तो बोलना किसमें आता है, मौखिक में आता है। मौखिक भाषा किसे कहते हैं, बोलकर तथा सुनकर जो मन के भाव को समझते हैं उसे हम मौखिक भाषा कहते हैं। इसलिए यहाँ पर मैंने गोल किया है मौखिक। यहाँ देखो, यहाँ पर क्या होगा, यहाँ देखो, यहाँ दो सहेलियाँ फ़ोन पे बात कर रही है, तो मतलब मुंह से बोल भी रही है और एक दूसरे के बात को सुन भी रही है। तो बोलना सुनना किसमें आता है बच्चों, मौखिक भाषा में। तो हम इस मौखिक भाषा को गोल करेंगे। ठीक है, उसके बाद देखो ग नंबर क्या है, ये जो है अखबार पढ़ रहे हैं। ठीक है, तो पढ़ना और लिखना किसमें आता है बच्चों, जिस भाषा को हम लिखकर और पढ़कर मन के भाव को समझते हैं उसे हम लिखित भाषा कहते हैं। ये क्या हुआ, लिखना, जिसको हम इस पर गोल करेंगे। ये क्या कर रही है बच्चों, रेडियो में ये क्या कर रही है, गाने सुन रही है। तो बोलकर और सुन सुन कर के भाषा को क्या कहते हैं, मौखिक भाषा है। मैंने यहाँ पर यहाँ इसको गोल कर दिया। ओके बच्चों, समझ में आया। यहाँ पहले मैंने दो क्वेश्चन आंसर लिखाया, इसके बाद इस चित्र के बारे में बताया और इसमें कौन मौखिक भाषा है कौन लिखित भाषा है उसको मैंने यहाँ पर बताया है। ठीक है, उसको गोल चिन्ह करना है। आप नेक्स्ट में देखो क्या है, यहाँ देखो सही वाक्य के सामने सही और गलत वाक्य के सामने गलत का हमें निशान लिखाना। जो सही है उसके सामने ऐसे करना है, जो गलत है उसके सामने ऐसे करना है। ठीक है, तो बोलो हम कौन नंबर क्या है, हम पशु पंछियों की ध्वनि को समझ सकते हैं। बोलो बच्चों, हम क्या पशु पंछियों के ध्वनि, जो पशु पंछी जो बातें करते हैं उनको क्या हम समझ सकते हैं? नहीं, सुन सकते हैं, समझ नहीं सकते हैं। तो क्या होगा ये क्रॉस। उसके बाद है बिल्ली दहाड़ कर अपने मन के भाव को प्रकट करती है। बिल्ली का आवाज़ कैसा होता है बच्चों, म्याऊं म्याऊं। कैसा होता है, म्याऊं म्याऊं। और दहाड़ कर कौन करता है, शेर दहाड़ता है। तो ये भी क्या होगा, क्रॉस। बिल्ली का आवाज़ कैसा होता है, म्याऊं म्याऊं। हम बोलकर या लिख कर अपने विचारों को प्रकट कर सकते हैं, यस। ये क्या होगा, राइट। पढ़ना या लिखना पशु पंछियों को भी आता है, आता है पढ़ना और लिखना पशु पंछियों को नहीं, तो क्या होगा, क्रॉस। ओके बच्चों, उसके बाद देखो क्या है। उसके बाद है नीचे दिए पंछियों को उनकी बोलियाँ बोलियों ध्वनि से उचित मिलाए। जो बोली बोलती है पंछी सब, जैसे ये बतख कैसे करती है, क्वैक क्वैक, मैंने यहाँ पर लगाया है। ये क्या है, ये कैसा बोलता है? उसे इसमें लगाना है। मयूर कैसे बोलती है? लगाना है। ये पंछी कैसे बोलती है? उसे लगाना है। ठीक है? तो पहले मैं इससे शुरुआत करती हूँ। इसकी बोली कैसे होती है पंछी की? कौवा की बोली कैसे होती है? काव काव। तो कौवा की क्या होगा? काव काव। मयूर कैसे बोलती है? गुटुरगु। मयूर कैसे बोलती है? गुटुरगु। और ये तोता, ये ये कैसे बोलती है? क्वैक क्वैक। ओके बच्चों, समझ में आया? तो आप लोगों का होमवर्क क्या रहा? आप लोग अपने घर पे ये सब होमवर्क कीजिएगा। ठीक है बच्चों, आप लोग अपने घर पे ये सब होमवर्क कीजिएगा। आज एक तारीख है पाँच दो हज़ार बीस। ये आप लोगों का होमवर्क रहा, ये सब होमवर्क रहा अपने बुक पे, ये सब अपने घर पे कीजिएगा और कर कर मुझे अब मुझे मेरे व्हाट्सएप पे ग्रुप में सेंड कीजिएगा। ओके बच्चों, thank you.